ओम नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंडम संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। ओम श्री शनिश्चराय नमः। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज मार्गशीर्ष मास की अमावस्या है और मार्गशीर्ष का महीना भगवान कृष्ण को बहुत प्रिय होता है। जिस तरह से सावन का महीना भगवान शिव को, कार्तिक का महीना भगवान श्री हरि को समर्पित होता है, उसी तरह से मार्गशीर्ष मास में पूरे महीने भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है, उपवास भी रखा जाता है। आज मार्गशीर्ष मास की अमावस्या के दिन बहुत ही दुर्लभ संयोग बन रहा है, क्योंकि आज ही साल 2021 का आखिरी सूर्य ग्रहण भी है। ऐसे में आज के दिन जो भी भक्त सच्चे मन से अमावस्या की इस कथा को पढ़ता है या सुनता है और दूसरों को सुनाता है, उनके ऊपर सदा अमावस माता और शनिदेव की कृपा बनी रहती है। आज शनिवार भी है, ऐसे में अमावस्या के दिन शनि देवता की पूजा भी जरूर करें और ग्रहण की समाप्ति के बाद स्नान करने के बाद शनि देवता के मंदिर में जाकर शनि देवता के दर्शन करने चाहिए। पीपल के वृक्ष के नीचे एक दीपक जलाकर आप हाथ जोड़कर पीपल के पेड़ में वास करने वाले सभी त्रिदेवों अर्थात ब्रह्मा, विष्णु और महेश के साथ साथ अपने पितरों से भी आशीर्वाद प्राप्त करें। अमावस्या का दिन पितरों की शांति और उनकी मोक्ष प्राप्ति की कामना के लिए सर्वोत्तम दिन माना जाता है। साथ ही अमावस्या के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने के साथ ही दीपदान भी किया जाता है। अमावस्या के दिन माँ लक्ष्मी जी की भी पूजा विशेष रूप से की जाती है। पितृदोष निवारण के लिए और जिनकी कुंडली में कालसर्प योग है उसके निवारण के लिए भी अमावस्या का दिन सबसे श्रेष्ठ दिन माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि शनिवार के दिन और अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ की पूजा करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और जिन जातकों की कुंडली में शनि दोष होता है उन्हें इसके दुष्प्रभावों से मुक्ति भी मिल जाती है। पीपल के वृक्ष में त्रिदेवों सहित पिप्पलाद का भी वास होता है और जो भी भक्त अमावस्या के दिन पिप्पलाद की कथा सुनता है उन पर शनिदेव का आशीर्वाद सदा बना रहता है। आइए सुनते हैं पिप्पलाद की ये कथा। त्रेता युग में एक बार भयंकर अकाल पड़ा। वर्षा न होने से सब वनस्पतियां सूख गईं। अब न जंगल में फल फूल मिल रहे थे और न ही जल। ऐसी स्थिति में कौशिक मुनि अपने परिवार को लेकर किसी ऐसी जगह की खोज में चले गए जहां जीवन यापन करने के लिए अन्न और जल आसानी से प्राप्त हो सके। वे चलते गए चलते गए, बहुत दूर तक अकाल की छाया पड़ी थी। उनका सबसे छोटा पुत्र लगातार चलने में असमर्थ हो गया। फिर एक रात उन्होंने अपने पुत्र को वन में एक वृक्ष के नीचे सोता हुआ छोड़ दिया और ईश्वर के भरोसे वे उसे अकेला छोड़कर आगे बढ़ गए।
अगली सुबह जब बच्चा जागा तो उसने अपने माता पिता को वहां नहीं देखा। इस प्रकार वह छोटा सा बच्चा परेशान होकर रोने लगा। उस निर्जन वन में उसका रोना कौन सुनता? रोते रोते थक कर भूख प्यास से निराश होकर वह बच्चा एक पीपल के वृक्ष के नीचे बैठ गया। वृक्ष के नीचे पीपल के बहुत सारे फल गिरे हुए थे। अब छोटा बालक उन्हें बीन बीन कर खाने लगा। भूख लग रही थी, ऐसे में वो फल उस बालक को बहुत अच्छे लग रहे थे। फल खाकर जब उस बालक को थोड़ी शांति मिली तब उसने पानी की तलाश की। थोड़ी दूर पर उसे एक तालाब नजर आया। तालाब में जाकर उसने जल पिया, तब जाकर उसे कहीं सुकून मिला। अब वह नन्हा बालक उस निर्जन वन में अकेला था। भूख लगती तो पीपल के फल खा लेता और प्यास लगती तो पास के तालाब में जाकर पानी पी लेता था। उसके माता पिता उसे छोड़कर कहीं चले गए थे और कहाँ गए थे इस बात का उस बालक को कुछ भी नहीं पता था। इस प्रकार वह अपनी भूख प्यास मिटाते हुए लगातार ईश्वर का ध्यान करने लगा। बहुत दिनों के बाद अचानक एक दिन देवर्षि नारद वहां पधारे। पीपल के नीचे बालक को ईश्वर भक्ति में लीन देखकर उन्हें हैरानी हुई कि इस निर्जन वन में जहां ना कोई आश्रम है ना गुरुकुल है, फिर ये बालक कौन है और अकेले ये यहाँ पर पूजा पाठ कैसे कर रहा है। नारद मुनि उस बालक के पास गए। बालक ने भी इतने दिनों बाद किसी ऋषि को अचानक आया देखा तो बहुत हैरान हुआ। नारद ने उस बालक से पूछा, तुम कौन हो और तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं? तुम इतने छोटे से हो और अकेले इस निर्जन वन में कैसे रह पा रहे हो? किसी को अपने पास पाकर उस बालक का दुख जैसे उमड़ पड़ा हो। उसने परेशान होकर रोते हुए कहा कि दुर्भिक्ष के कारण अन्न जल की खोज में जाने उसके माता पिता कब उसे यहाँ अकेला सोता हुआ छोड़कर चले गए। मैं खुद नहीं जानता कि मेरे माता पिता कौन है, कहाँ हैं और क्या वे जीवित हैं भी या नहीं। इस निर्जन वन में अब मैं पीपल के फल खाकर और यहीं पानी पीकर जीवन बिता रहा हूँ। अब तो जैसे ये पीपल का वृक्ष ही मेरे लिए माता पिता जैसा सहारा बन गया है। नारद मुनि ने जब बालक की बात सुनी तो उसे सांत्वना देते हुए कहने लगे, वत्स, चिंता मत करो। तुम्हारे विनयशील साहस जिजीविषा को देखकर मुझे विश्वास है कि तुम किसी श्रेष्ठ कुल और गोत्र की संतान हो। मैं तुम्हें विधिवत मंत्र आदि संस्कारों की दीक्षा दूंगा। अब क्योंकि अकाल भी समाप्त हो गया है, वनस्पतियां अन्न कंद फल दे रही हैं, अब तुम्हें जीवन यापन करने में कोई कठिनाई नहीं आएगी।
और क्योंकि ये वन भी शांत है और हिंसक पशुओं से रहित है, इसलिए यहाँ तुम निर्भय होकर जप तप भी कर सकते हो। हे बालक, अब तुम इस निर्जन वन में भगवान श्री हरि का ध्यान करना और ओम नमो भगवते वासुदेव मंत्र का लगातार जाप करना। अगर तुम इस मंत्र का जाप श्रद्धा और भक्ति पूर्वक करोगे तो एक दिन तुम्हें भगवान श्री हरि प्रसन्न होकर दर्शन अवश्य देंगे। इस पीपल के वृक्ष के नीचे इसका फल खाकर तुम्हारा पालन पोषण हुआ है, अब इसी के नीचे तुम्हारी तपस्या भी सफल होगी। आज से इसीलिए मैं तुम्हारा नाम पिप्पलाद रखता हूँ और मेरा आशीर्वाद है कि तुम एक दिन बहुत बड़े ऋषियों की श्रेणी में गिने जाओगे। बालक, अब मैं जा रहा हूँ और एक दिन तुमसे मिलने अवश्य आऊँगा। ऐसा कहकर देवर्षि नारद वहां से चले गए। पिप्पलाद अब भगवान श्री हरि की आराधना और मंत्र जप करने लगा। उसकी लगन और तप से संतुष्ट होकर एक दिन भगवान श्री हरि प्रकट हुए और कहने लगे, पिप्पलाद, मैं तुम्हारी तपस्या से बहुत प्रसन्न हूँ, मांगो, क्या मांगना चाहते हो? पिप्पलाद ने आंखें खोली और देखा सामने साक्षात चतुर्भुज विष्णु भगवान शंख, चक्र, गदा और पद्म लिए खड़े हैं। उन्हें देखते ही पिप्पलाद अपनी सुध-बुध भूलकर भाव विह्वल होकर भगवान श्री हरि के चरणों से लिपट गए। विष्णु भगवान ने उन्हें बड़े प्रेम से उठाया और मनोवांछित वर मांगने के लिए कहा। ऐसा सुनकर पिप्पलाद कहने लगे, हे प्रभु, आपके साक्षात दर्शन से बढ़कर और कुछ पाने की कामना अब नहीं बची। अगर कुछ देना ही चाहते हैं तो अपनी दृष्टि भक्ति दे दीजिए। श्री हरि ने कहा, भक्ति तो तुम्हें प्राप्त हो ही चुकी है पुत्र, और अथवर्ण पद प्राप्त कर पिप्पलाद संहिता के सृष्टा भी हो जाओगे। ऐसा कहकर भगवान श्री हरि अंतर्ध्यान हो गए। पिप्पलाद फिर से भक्ति और तपस्या में लीन हो गए। कुछ दिनों के बाद देवर्षि नारद वहां फिर से आए। पिप्पलाद को भगवान श्री हरि ने दर्शन दिए, ज्ञान और भक्ति का वरदान दिया। यह जानकर उन्हें बड़ी प्रसन्नता हुई। किंतु अपने सामने देवर्षि नारद को देखकर पिप्पलाद के मन में फिर से अपने अतीत का दुख उमड़ने लगा। अपने मन का दुख प्रकट कर पिप्पलाद कहने लगे, हे देवर्षि, मेरे किस कर्म का फल है जो मुझे बचपन में ही इतने कष्ट उठाने पड़े? मेरे माता पिता और कुल गोत्र का कुछ अता पता ही नहीं। पीपल के नीचे रहकर मैंने उसके फल खाए, इस प्रकार मैं जीवित रहा। इसी कारण आपने मुझे पिप्पलाद नाम दे दिया। इतना ही नहीं, आपने मेरी शिक्षा, दीक्षा और संस्कार की व्यवस्था कर मुझे ब्राह्मण भी बना दिया। इसी कारण मुझे भगवान श्री हरि के दर्शन भी प्राप्त हो सके और यह सब आपके द्वारा ही संभव हो पाया। देवर्षि नारद ने कहा, पिप्पलाद, अब अतीत का दुख मत करो। शनि ग्रह के प्रकोप से ही तुम्हें यह सब कष्ट सहने पड़े थे। आज भी वह आकाश में अपने मार्ग पर प्रज्वलित होकर चल रहा है।
इतना सुनते ही पिप्पलाद अपने क्रोध को ना रोक सके। उन्होंने क्रोध से शनि ग्रह पर दृष्टि डाली। उनके तप के तेज से शनि पथ भ्रष्ट होकर एक पर्वत पर जा गिरे। आकाश की ऊंचाई से गिरने के कारण शनिदेव का एक पैर टूट गया। इधर शनिदेव की ऐसी दुर्गति देखकर नारद जी मन ही मन बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने ब्रह्मा, इंद्र आदि देवताओं को बुलाकर शनिदेव की दुर्दशा दिखाई। ब्रह्मा जी ने जब यह देखा तो पिप्पलाद से कहने लगे, पिप्पलाद, एक ऋषि होते हुए तुम्हें ऐसा क्रोध नहीं करना चाहिए था। मनुष्य को सुख दुख का भोग उसके पूर्व कर्मों के अनुसार होता है। तुम्हारे अतीत के लिए शनिदेव का कोई दोष नहीं। यह तो प्रकृति के नियम के अनुसार अपने मार्ग पर चलते रहते हैं। इनको स्थान से गिरा देने से प्रकृति के नियम में बाधा पड़ेगी और फिर महान उपद्रव शुरू हो जाएगा। अतः पिप्पलाद, तुम अपने तपोबल से इन्हें पुनः इनके मार्ग पर प्रतिष्ठित करो और प्रकृति में स्थापित इन देव ग्रहों को संसार का संतुलन बनाए रखने का मार्ग भी प्रशस्त करो। ब्रह्मा जी की बात सुनकर पिप्पलाद ने शनिदेव को अपने तपोबल से उनके पूर्व स्थान पर पुनः स्थापित कर दिया, लेकिन साथ ही उन्होंने ये वरदान भी मांग लिया कि शनिवार के दिन जो भी भक्त पिप्पलाद का ध्यान करेगा और शनिदेव की पूजा करेगा, तभी उन्हें शनि के कष्टों से मुक्ति मिल पाएगी। कहा जाता है तब से आज तक शनिवार के दिन शनि ग्रह की शांति करने के लिए शनिदेव के साथ साथ पीपल के वृक्ष की पूजा का भी विधान बन गया। ये थी शनिश्चरी अमावस्या की व्रत कथा। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में शनि देवता की जय लिखने के साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा।